Hello all of you guys, welcome to my YouTube channel study material A to Z. Air force X and Y group and rally group intake zero two दो हज़ार बीस वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनका सबसे बड़ा जो कमेंट आ रहा है कि आपके P5 जो फॉर्म है वो किस तरह से सबमिट करना है। तो गाइज आपको ए टू जेड जितनी भी प्रोसेस है ये आपकी बताई जाएगी कि आपको जो किस तरह से सबमिट करना है, क्योंकि आपको गलती नहीं करनी है। आपने रूल पढ़ लिए होंगे, थोड़े से स्ट्रिक्ट रूल हैं तो आपको जो उनको फॉलो भी करने हैं। नेक्स्ट बात गाइज, आपकी सबसे बड़ा कमेंट और आपका एक गलती आप कर रहे हैं गाइज, आप वीडियो शुरू से लेके लास्ट तक नहीं देखते हैं, जिसके कारण आपसे गलती हो रही है, क्योंकि आपको JOINING टाइम पे जो वहाँ पे ये नहीं कहा गया कि आपके पहले आपको एएससी में जाना है फिर मेडिकल करवाना है, ऐसा नहीं कहा और ना ही मैंने कहा, क्योंकि आपने वीडियो क्लियरली नहीं देखा, इसलिए आपसे ये गलती हो रही है। तो फिर से मैं आपको बता दूंगा कि आपको JOINING टाइम पे जो सबसे पहले कहाँ पे प्रेजेंट होना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो भी कैंडिडेट्स नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों इसी प्रकार की अपडेट लेकर आता रहूँगा और आपने अगर टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर। नाउ ये गाइज आपका joining letter है और यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे स्पष्टली मेंशन किया हुआ है। एक बार आप पढ़ेंगे सिक्स नंबर पॉइंट को तो यहाँ पे देख सकते हैं, if you are enrolled you will be routed for joining basic phase training for your reporting ASC. यानी गाइज आपको पहले रिपोर्टिंग करना है। मैंने ऐसे नहीं कहा कि आपके मेडिकल होगा वहां पे, क्योंकि ये सब प्रोसेस वहां पे एएससी में JOINING करने के बाद में आपको बताई जाएगी। पहले आप रिपोर्ट तो करें वहां पे। तो सबसे पहले आपको वहां पे रिपोर्ट करना है। जो आपको यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे बेलगांव इनको सेंटर दिया गया है, तो इस प्रकार यहाँ पे एएससी मेंशन की हुई है। तो सबसे पहले आपको इस एएससी में यहाँ पे प्रेजेंट होना है, यानी आपको रिपोर्ट करना है। रिपोर्ट करने के बाद में यहाँ से आपको भेजा जाएगा, बाद में भेजा जाएगा, तो उसमें आपकी मेडिकल प्रोसेस जो कि रहेगी, जिनको मेडिकल ड्यू मिला है उनका एक बार फिर से चेकअप होगा। और आपको पता होगा कि JOINING टाइम पर भी मेडिकल होता है, तो JOINING टाइम पे जो सभी का कैंडिडेट्स का मेडिकल जो कि होने वाला है, तो ये चीज़ आप नोट कर लीजिएगा और शुरू से लेके लास्ट तक वीडियो देखिएगा, क्योंकि कंफ्यूज अगर रह जाती है तो आपके नौकरी का सवाल है गाइज। चलिए गाइज अब स्टार्ट करते हैं आपके क्या-क्या आपको फॉर्म फिलअप करने हैं।
दोस्तों, आपको जो यहाँ पे airforce की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है और यहाँ से ही आपको सबसे पहले जो कैंडिडेट्स पूछ रहे हैं कि आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, तो आप इंस्ट्रक्शन यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं और आपके ईमेल आईडी पर भी आपको प्रोवाइड करवा दिए जहाँ से आपने joining letter को डाउनलोड किया है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन आप पहले पढ़ लीजिए, मैं बार-बार यही बोल रहा हूँ। और यहाँ पे आपको ये जो फॉर्म है कोविड नाइन्टीन अंडरटेकिंग जो फॉर्म है, ये भी आपको फिलअप करना है, सभी को फिलअप करना है ये आपको। और consent form उन्हीं कैंडिडेट्स को करना है जिन कैंडिडेट्स की एज बिलो 18 ईयर से बिलो है, उनको करना है। और आपके जो joining इंस्ट्रक्शन यहाँ पे पढ़ सकते हैं, बेलगांव का joining इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं, नलिया का joining इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं। एक न्यू सेंटर आपका बनाया गया है अवधि, जो कि चेन्नई के अंदर पड़ेगा, तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं गाइज आपके P5 form को किस तरह से सबमिट करना है। और ये आपको सबसे पहले बता देता हूँ, X and Y group and rally सभी कैंडिडेट्स को फिलअप करना है। तो ऐसे में आप सभी कैंडिडेट्स फिलअप कर लीजिएगा। चलिए नाउ गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं कि P5 form है। P5 form के अंदर आपको जो कैपिटल लेटर में आपको अक्सर यहाँ पे फिलअप करने हैं, जैसे कैपिटल लेटर में फिलअप करना है, जैसा कि किसी कैंडिडेट का नाम मुकेश है तो आपको इस प्रकार से फिलअप, तो इस तरह के आपको कैपिटल अक्षर का प्रयोग करना है जितना भी आपको, क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले आपको बोला गया है। यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर फिलअप करना है जो कि आपका मेंशन किया हुआ है। नेम अपना जो फिलअप कर दीजिएगा, फादर नेम यहाँ पे के स्वयं का चलेगा एक बार। और यहाँ पे जो कि प्लेस ऑफ बर्थडे आपको बर्थ बता देना है कि यानी आपका जन्म जो किस स्थान पे हुआ है, आपके स्टेट और डिस्ट्रिक्ट दोनों यहाँ पे मेंशन कर देने हैं। और आपका धर्म क्या है ये भी आपको बता देना है। और नेक्स्ट अगर आप एस सी एस टी ये तो आप यस या नो कर दीजिएगा। आपकी मैनियन कास्ट यहाँ पे आपको बतानी है, यानी आपको कास्ट यहाँ पे बतानी है एस सी या एस टी जो भी आपकी कास्ट है तो आप फिलअप कर दीजिए। मेरिड अनमेरिड आप जो बता दीजिए कि यस या नो। उसके बाद आपका आता है मदर टंग, तो आपका टंग तो आपकी जो मातृभाषा है वो यहाँ पे फिलअप कर दिया है, वो आप फिलअप कर दीजिएगा। यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन जो मार्क है, आइडेंटिफिकेशन मार्क आपने जो airforce में यानी जो फॉर्म सबमिट करते हुए आपने किया था वो आप एक बार सबमिट कर दीजिएगा। और अपना यहाँ पे हाउस नेम, आपके जितने भी लोकलिटी यानी आपकी street, village, town, post office आपकी जो भी लगती है, डिस्ट्रिक्ट और आपके स्टेट, थाना, आपके पास तहसील, ये सब आपको यहाँ पे फिलअप करना है। नेक्स्ट है आपके पिन कोड नंबर, आपको पिन कोड भर देना है। और आपको नेक्स्ट गाइज आप कौन से से हैं आप यहाँ पे बता सकते हैं, आपके कि एस सी है, एस टी है, ओ बी सी, तो ये भी आप बता सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है कि आपके जो नियरेस्ट रेलवे स्टेशन कौन सा लगता है ये भी आप बता दीजिएगा, जिसके भी आपके लगता है। और distance from home to nearest railway station ये भी आप बता दीजिए कि आपके घर से जो कि पास में जो रेलवे स्टेशन कौन सा है। एस सी ओ बी सी ये जो आपकी बता देनी है। पैन नंबर, आपको पैन नंबर उम्मीद करता हूँ कि आपने पैन कार्ड बनवा लिया होगा, क्योंकि मैंने पहले भी बोल दिया था कि आपके पैन कार्ड ज़रूरी है, तो आप पैन कार्ड नंबर डाल दीजिएगा। आधार कार्ड नंबर यहाँ पे फिलअप कर देना है। आपको बैंक अकाउंट के लिए बोला गया था तो आप बैंक अकाउंट यहाँ पे नंबर डालना है। बैंक का नाम आपको यहाँ पे फिलअप करना है, बैंक का एड्रेस यानी जो ब्रांच लगती है, और आपके आईएफएससी कोड ये सब आपको बैंक में मिल जाएंगे, M I S C R code ये सब आपको फिलअप करने हैं। नेक्स्ट आ रहा है मोबाइल नंबर, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। तो आप बैंक पासबुक को यस या नो कर दीजिएगा अगर आपके पास है, और एटीएम कार्ड है तो यस कर दीजिएगा, अन्यथा नो कर दीजिएगा। चेक यू बुक यस या नो कर दीजिएगा। तो अगर आपके पास चेक यू बुक है तो आप जो यस या नो कर दीजिएगा। नेक्स्ट आता है आपके फैमिली डिटेल्स। तो फैमिली डिटेल्स में आप यहाँ पे अपने पत्नी का नाम यहाँ पे फिलअप करना है, प्लेस ऑफ बर्थडे यहाँ पे आपको, और आपके जो ऑक्यूपेशन है ये भी आपको, डेट ऑफ मैरिज अगर आप गाइज मैरिड हैं तो यहाँ पे आपको सबमिट करना है, अन्यथा आपको कोई सबमिट नहीं करना है। तो ये गाइज आपका फैमिली डिटेल है, इसको आप खाली भी छोड़ सकते हैं, क्योंकि आप जो अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो फिर आप कहाँ से बताएंगे, तो इसलिए। नेक्स्ट अगर आपका गाइज यहाँ पे देखिए फादर नेम आपको फिलअप करना है, नेम बताना है, डीओबी बताना है और आपको बर्थ ऑफ प्लेस बताना है। और आपके कोई व्यवसाय है तो आप व्यवसाय के बारे में बताइए, जैसा मदर और आपके अगर दो भाई हैं तो दो के बारे में बता दिए, सिस्टर है सिस्टर के, तो ये आपको इन्फॉर्मेशन फिलअप करनी है। अगर आपके दो सिस्टर हैं तो दो सिस्टर का आपका बता दीजिएगा। नेक्स्ट देखिए ये आपको इंपॉर्टेंट नहीं है आपके बच्चे के लिए, तो आपको कोई इंपॉर्टेंट नहीं है ये। नेक्स्ट है आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन। देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अंदर आपके दसवीं एंड बारहवीं, आपके दसवीं एंड बारहवीं का आपको मार्क्स बताना है, डिवीज़न बतानी है और आपके बोर्ड ऑफ यूनिवर्सिटी यानी जो किस बोर्ड से आपने किया था, और आपको सब्जेक्ट स्टडी बतानी है कि अंदर आपने स्टडी की थी, तो ये भी आपको बताना है। अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो गाइज आप जो यहाँ पे गेस कर सकते हैं, यानी आपके पास अगर ए सर्टिफिकेट है तो ए फिलअप कर दो, बी है तो बी कर दो, अन्यथा आप खाली छोड़ दो। अगर सी है तो आप सी कर सकते हैं। अगर आपके पास स्पोर्ट्स से रिलेटेड है तो आप जो फिलअप कर सकते हैं, अन्यथा आप खाली छोड़ सकते हैं।
नेक्स्ट आपका अगर देखिए यहाँ पे देखिए रिलेटिव अगर यहाँ पे आप करना चाहें तो कर सकते हैं। देखिएगा name and address of two persons not your relative, तो आप यहाँ पे चाहें तो बता सकते हैं, अन्यथा खाली भी छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट है आपका ये इंपॉर्टेंट है गाइस, जैसा कि नौ नंबर पॉइंट है, आपको हाइट, वेट और लेंग लेंथ और मैक्सिमम सेंटीमीटर आपको जो जितना फुलाया जा सकता है सीना उतना, फिर उसके बाद में आपको मिनिमम, तो ये सारी चीज़ें आपकी मेडिकल वाली है। और अगर आपके बॉडी के अंदर कोई टैटू है तो यस या नो कर दीजिएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें आपके रिलेटिव वर्किंग इन फॉरिजन, तो ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है और ये आप अगर हैं तो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट गाइज आपके बात करें तो यहाँ पे आपका डी ओ बी फिलअप कर देना जब आप सबमिट करें, और आप सिग्नेचर कर देना। तो ये था आपका P5 फॉर्म। उम्मीद करता हूँ कि गाइज लगभग मैंने पूरी कोशिश की है कि सही हो, अगर कोई गलती हो गई है तो आपसे सॉरी चाहता हूँ, और अगर कोई गलती हुई है तो आप जो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। मैंने जो मेरे अकॉर्डिंग बता दिया है कि इतना सा आपको फिलअप करना है, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट्स का कमेंट आ रहा है कि P5 जो फॉर्म कैसे सबमिट करना है। तो ये था गाइज, आपको उम्मीद फिलअप कर लीजिए और आप जो अपने joining के लिए जाइए। फिर से गाइज आपको वहाँ पे एएससी दी गई है, उसी में आपको प्रेजेंट होना है। उम्मीद करता हूँ गाइज आपको वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो भी कैंडिडेट्स नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।